हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी जो हैं इसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। तो इसका जो मुख्य बिंदु है उसी को हम लोग देखेंगे सारांश के रूप में। पूरा चैप्टर तो हमने पढ़ ही लिया है। तो अभी जो है यह CLASS-9 का GEOGRAPHY का चैप्टर है, chapter-5 है प्राकृतिक वनस्पति, जो कि है प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि हमारा जो देश है विश्व के बारह जो प्रमुख जैव विविधता बायोडाइवर्सिटी वाले देश है उनमें से एक है। जैव विविधता मतलब क्या हो गया कि बहुत सारे टाइप के जो है बहुत भिन्नता प्रकार के प्लांट और एनिमल जो पाए जाते हैं उसे ही जैव विविधताओं वाला देश कहते हैं। तो कुछ नहीं तो हमारे देश में बहुत ही ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। तो जो बारह प्रमुख देश हैं जिनमें जैव विविधता बहुत ज़्यादा पाई जाती है उनमें से भारत हमारा देश जो है एक है। तो यहाँ पे लगभग फोर्टी सेवन थाउजेंड जो है विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाने के कारण यह देश जो है विश्व में दसवें स्थान पर और एशिया के देशों में चौथे स्थान पे है। तो हमारे देश में कितने फोर्टी सेवन थाउजेंड प्रकार के विभिन्न जातियों के पौधे पाए जाते हैं और इस, इस कारण से हमारा देश विश्व में दसवें स्थान पे है और एशिया में चौथे स्थान पे है। जो एशिया महाद्वीप में हमारा देश है उसमें चौथे स्थान पे है। भारत में लगभग पंद्रह हज़ार फूलों के पौधे जो कि विश्व में फूलों के पौधे का छः प्रतिशत है। भारत देश में बहुत से बिना फूलों के पौधे हैं जिन्हें फर्न, शैवाल या फंजाई भी पाए जाते हैं, जिनमें मतलब एल्गी और फंजाई आते हैं, ठीक है, बिना फूलों के पौधे में, और फर्न भी आते हैं। भारत देश में लगभग जो है एट्टी नाइन थाउजेंड जातियों के जानवर तथा विभिन्न प्रकार की मछलियाँ ताज़े तथा समुद्री पानी में पाई जाती हैं। तो जो हमारा देश है यहाँ पे एट्टी नाइन प्रकार के जानवर पाए जाते हैं, एट्टी नाइन थाउजेंड प्रकार के। तो देखिए फोर्टी सेवन थाउजेंड प्रकार के जो है पौधे पाए जाते हैं और एट्टी नाइन थाउजेंड प्रकार के क्या जातियों के जानवर और, जानवर और बाकी के जो मछलियाँ ताज़े तथा समुद्र में पानी में पाई जाती हैं। अब यहाँ पे देखेंगे जो प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ है कि वनस्पति का वह भाग जो कि मनुष्य की सहायता के बिना अपने आप पैदा होता है और लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता है, इसे अक्षत वनस्पति भी कहते हैं। ठीक है, जो प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ क्या होता है, वह वनस्पति का वह भाग जो कि मनुष्य की सहायता के बिना अपने से आप पैदा होता है और लंबे समय तक उस पर मानवीय प्रभाव नहीं पड़ता, मतलब कि जिसे कोई नुकसान नहीं कर सकता उसे अक्षत वनस्पति भी कहते हैं। ठीक है, इसी को प्राकृतिक वनस्पति भी कहते हैं। वह वनस्पति जो कि मूल रूप से भारतीय है उसे देशज कहते हैं। तो देसी और विदेशी हमें पता ही है, जो देशज पौधे होते हैं जो हमारे देश में ही पाए जाते हैं और यह जो है जो पौधे हमारे देश से भारत के बाहर से आए हैं उन्हें हम विदेशज पौधे पौधे कहते हैं। जो मरुस्थल की बलुई मिट्टी में कंक्रीट झाड़ियाँ और नदियों के डेल्टा क्षेत्र में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। पर्वतों की ढलान में जहाँ मृदा की परत गहरी है, शंकुधारी बन जा वन पाए जाते हैं, ठीक है। जो हमारा मरुस्थल है उसकी जो बलुई मृदा में है, कंक कटीली झाड़ियाँ और नदियों के डेल्टा क्षेत्र में पर्णपाती वन पाए जाते हैं। भारत में निम्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पति पाई जाती है। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, पर्वतीय वन, मैंग्रोव वन, ये सारे पाए जाते हैं, ठीक है। तो हमारा जो भारत है इसमें बहुत विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, पर्वत वन, मैंग्रोव वन। जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे आबुन एबोनी हो गया, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिनकोना हो गया, ठीक है। तो जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में जो है व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय जो वर्षा वन है उसमें व्यापारिक महत्व के जो वृक्ष पाए जाते हैं वो है आबुन, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिंकोना। जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए हैं, उन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं। और ये उन क्षेत्रों में विस्तृत है जहाँ सत्तर सेंटीमीटर से दो सौ सेंटीमीटर तक वर्षा होती है। ये वन झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में सबसे प्रमुख प्रजातियाँ सागौन तथा व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं, जैसे बांस, शीशम, चंदन, रबर, कुसुम, अर्जुन तथा शहतूत। शुष्क पर्णपाती वन उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ वर्षा सत्तर सेंटीमीटर से सौ सेंटीमीटर के बीच होती है। ये वन उत्तर प्रदेश, बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय कटीले वन के क्षेत्र जो है सत्तर सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है। ये वन गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा में पाए जाते हैं। जो उष्णकटिबंधीय कटीले वन के क्षेत्र मुख्यतः वन के क्षेत्र में जो मुख्य पादप जातियाँ हैं वो हैं अकेसिया है, खजूर है, यूफोरबिया है तथा नागफनी है, ठीक है, ये सारी पाई जाती हैं। एक हज़ार मीटर से दो हज़ार मीटर की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय वन पाए जाते हैं। इनमें चौड़ी पत्ती वाले ओक और चे चेस्टनट के जैसे वृक्षों की प्रधानता होती है। पंद्रह सौ से तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष चीड़, पाइन, देवतार देवदार और सिल्वर फर फोरसीड पाए जाते हैं। छत्तीस सौ मीटर से अधिक ऊंचाई पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनों तथा घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले लेती है। सिल्वर फर, जूनियर पाइन व बर्च इन वनों के मुख्य वृक्ष हैं। इन वनों में प्रायः जो होते हैं कश्मीर महामृग, चित्रा हिरण, जंगली भेड़, खरगोश, तिब्बती बारहसिंघे, याक, हिम तेंदुआ, गिलहरी, रिक्ष, आईबैक्स, कहीं कहीं लाल पंडा, घने बालों वाले भेड़ तथा बकरियाँ पाई जाती हैं। जो मैंग्रोव वन होते हैं, जो मैंग्रोव वन होते हैं, यहाँ पे वनस्पतियाँ तटवर्ती क्षेत्रों में जहाँ ज्वार भाटा आते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है। मिट्टी और बालू इन तटों पर एकत्रित हो जाते हैं, ठीक है। मैंग्रोव वनस्पति कहाँ पाई जाती है? जहाँ ज्वार भाटा आता है। ज्वार भाटा कहाँ पे आता है? वो जो समुद्र और नदियों के तटवर्ती भाग होते हैं वहाँ पे आता है। तो यहाँ पे क्या होता है, इसमें जो है महत्वपूर्ण वनस्पतियाँ हैं, मिट्टी और बालू इन तटों पर एकत्रित हो जाते हैं। तो यहाँ पे बालू और मिट्टी एकत्रित हो जाते हैं। घने मैंग्रोव जो एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पेड़ों पौधों की जड़ें पानी में डूबी डूबी रहती है। गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में यह वनस्पति मिलती है। जो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं जिनसे मजबूत लकड़ियाँ प्राप्त होती हैं। नारियल, ताड़, क्योड़ा, बेंगार के वृक्ष भी इन भागों में पाए जाते हैं। इस क्षेत्र का रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है। भारत में जो प्रसिद्ध औषधि के लिए प्रयोग होने वाले कुछ पादप हैं वो कौन से हैं? वो है सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बाबुल, नीम, तुलसी पादप व कचनार है। भारत विभिन्न प्रकार की प्राणी प्राणी संपत्ति में धनी है। यहाँ जीवों की एट्टी नाइन थाउजेंड प्रकार की जातियाँ मिलती हैं। देश में बारह सौ से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं। यह कुल विश्व का तेरह प्रतिशत है। यहाँ मछलियों की पच्चीस सौ जातियाँ हैं जो विश्व की लगभग बारह प्रतिशत हैं। भारत में विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत तक उभयचरी, सरीसृप तथा स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। भारत में स्तनधारी जानवरों में हाथी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। असम, कर्नाटक, केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। एक सींग वाले गंडे अन्य जानवर भी पाए जाते हैं। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि भारत जो है, भारत में जीव सुरक्षा के लिए अधिनियम पास किया गया 1972 में लागू किया गया। भारत में विश्व, भारत जो है विश्व का अकेला देश है। भारत जो है विश्व का अकेला देश है जहाँ शेर तथा बाघ दोनों पाए जाते हैं। भारतीय बाघों का प्राकृतिक वास स्थल जो है गुजरात के गिर जंगल है। गुजरात में जो गिर के जंगल है वहाँ पे पाए जाते हैं। बाघ जो है मध्य प्रदेश, झारखंड के वनों, पश्चिमी बंगाल के सुंदरबन तथा हिमाचल हिमालय प्रदेशों में पाए जाते हैं। भारत के नदियाँ, झीलों, समुद्री क्षेत्रों में कछुए, मगरमच्छ, घड़ियाल पाए जाते हैं। घड़ियाल मगरमच्छ की प्रजाति एक ऐसा प्रतिनिधि जो विश्व में केवल भारत में पाया जाता है। भारत में अनेक रंग बिरंगे पक्षी पाए जाते हैं। मोर, बत्तख, तोता, मैना, सारस, कबूतर आदि कुछ पक्षी प्रजातियाँ जो देश के वनों के वनों तथा आर्द्र क्षेत्रों में रहती हैं। बहुत से कीड़े मकोड़े फसलों फलों, वृक्षों के परागण में मदद करते हैं और हानिकारक कीड़ों पर जैविक नियंत्रण रखते हैं। प्रत्येक प्रजाति का पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः उनका संरक्षण अनिवार्य है।
जो पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण है, वो लालची व्यापारियों का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है। क्या होता है कि जो बहुत ही बहुत ही मतलब कीमती लकड़ियाँ बिकती हैं, उसे काट के व्यवसायी जो है क्या करते हैं, व्यापारी जो है उसका व्यवसाय करने लगते हैं। जैसे रासायनिक और औद्योगिक अवशिष्ट, तेजाबी जमाव के कारण प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश प्रवेश, कृषि तथा निवास के लिए बने, के लिए वनों के अंधाधुंध कटाई से पारिस्थितिक तंत्र का संतुलन का कारण है, ठीक है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रासायनिक और औद्योगिक अवशिष्ट है, तेजाबी मानव के कारण जो है, तेजाबी जमाव के कारण जो जो बहुत ही एसिडिक जो एसिडिक जमाव हो गया है नदियों में और जो है जंगलों के आसपास, उससे क्या होता है, प्रदूषण होता है। और इससे क्या होता है कि पेड़ पौधे और जीव जंतु सब नष्ट हो रहे हैं। जो विदेशी प्रजातियाँ अगर हम अपने पेड़ पौधों के पास लगाते हैं तो वो जो है जो है हमारे जो देशज प्रजाति है उसको नष्ट करती है। कृषि के लिए जो है जंगलों की कटाई हो रही है, अंधाधुंध कटाई हो रही है, इससे क्या हो रहा है, पारिस्थितिक तंत्र का असंतुलन हो रहा है। भारत देश में पादप और जीव संपत्ति की सुरक्षा के लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं। देश में चौदह जीव मंडल निश्चित स्थापित किए गए हैं। इनमें चार सुंदरबन, पश्चिम बंगाल, नंदा देवी, उत्तरांचल, मन्नार की खाड़ी, तमिलनाडु और नीलगिरी, कर्नाटक, केरल तथा तमिलनाडु की गणना विश्व के जीव मंडल नीचे में की गई है। और यहाँ पे जो बात हो रही है, सन उन्नीस सौ बानवे में सरकार द्वारा पादप उद्यानों को वित्तीय तथा तकनीकी सहायता की योजना बनाई गई। शेर संरक्षण, गैंडा संरक्षण, भारतीय भैंसा संरक्षण, पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए कई योजनाएँ बनाई गई। एट्टी नाइन उद्यान, फोर्टी नाइन पक्षी आश्रय स्थल, चिड़ियाघर राष्ट्र की पादप तथा जीव संपत्ति की रक्षा के लिए बनाए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो हमारे देश में है, देश में पादप और जीवमंडल की सुरक्षा के लिए सरकार ने कई कदम उठाए हैं। तो हमारे देश में जो है, जो पौधे हैं और जो जीव हैं उनकी सुरक्षा के लिए बहुत सारे कदम उठाए गए। तो हमारे देश में चौदह चौदह जो है जीवमंडल स्थापित किए गए हैं। इसमें चार जो है मुख्य है, चार मुख्य, एक तो पश्चिम बंगाल में है, ठीक है, एक तो जिसका नाम सुंदरबन है, जिसका नाम सुंदरबन है, एक नंदा देवी है जो कि उत्तरांचल में है, और मन्नार की खाड़ी जो कि तमिलनाडु में, और नीलगिरी जो कि केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच का है। तो इस तरह से हम देखते हैं, इस तरह से हम देख रहे हैं यहाँ पे कि जो जो प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणी हैं, जो प्राकृतिक वनस्पति है, जो प्राकृतिक वनस्पति और वन्य प्राणी है उसकी क्या स्थिति है हमारे देश में। जो प्राकृतिक वनस्पति है और वन्य प्राणी है उसकी क्या स्थिति है हमारे देश में। तो हमारा देश जो है बारह जैव विविधता वाले देशों में से एक है और हमारे देश में फोर्टी सेवन थाउजेंड विभिन्न प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। भारत में पंद्रह हज़ार फूलों के पौधे, पंद्रह हज़ार तरीके के फूल फूल पाए जाते हैं। एट्टी नाइन थाउज़ेंड प्रकार की जाति के जानवर पाए जाते हैं, मछलियाँ पाई जाती हैं। प्राकृतिक वनस्पति का अर्थ होता है जिसे नुकसान न किया जा सके या जिसे हम नुकसान नहीं करना चाहिए। अक्षत वनस्पति भी कहते हैं, जिस पर मानव का प्रभाव नहीं है, जो कि खेती से और उस मानव के खेती और उसके रहने के स्थान से दूर है। वह वनस्पति जो मूल रूप से भारतीय उसे देशज कहते हैं। उसके बाद जो है हमने देखी कि हमारे देश में किस, कितने प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन भी हैं, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, पर्वतीय वन और मैंग्रोव वन है। उष्णकटिबंधीय जो वर्षा वन में व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं, अबूनी, महोगनी, रोजवुड, रबड़ और सिंकोना। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कटीले वन, पर्वतीय वन, मैंग्रोव वन। तो जो जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है उसमें जो वृक्ष पाए जाते हैं वो बहुत ही बहुत ही व्यापारिक महत्व के हैं। उसमें महोगनी, रोजवुड, रबड़, सिंकोना ये सब है, आबून, एबोनी है। और जो पर्णपाती वन है उसमें एक तो वर्षा वन हो गए, एक पर्णपाती वन वन हो गए। ये झारखंड, पश्चिम उड़ीसा और, और उत्तराखंड में, छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। सॉरी, झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में। जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन है उसमें पाया जाता है बांस, शीशम, चंदन, रबर, कुसुम, अर्जुन अर्जुन और शहतूत पाए जाते हैं। जो शुष्क पर्णपाती वन है उसमें उसमें जो है ये जो है उत्तर प्रदेश और बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। जो कटीले वन है वो जो है उष्णकटिबंधीय कटीले वन ये गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा में पाए जाते हैं। उसी तरह से कटीले वन के क्षेत्र मुख्य रूप प्रजातियाँ जो है खजूर है, यूफोरबिया है, नागफनी है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कौन से जो पौधे हैं और कौन से जो वृक्ष हैं किस तरह के वनों में पाए जाते हैं। ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से हम समझ सकते हैं कि कौन से वृक्ष कहाँ पे पाए जाते हैं। उसके बाद जो मैंग्रोव वनों की बात होती है तो यह जो है यह जो है ज्वार भाटा जहाँ तटवर्ती जो क्षेत्र होते हैं नदी और समुद्रों के, वहाँ के जो तटवर्ती क्षेत्र होते हैं जहाँ ज्वार भाटा आते हैं, वहाँ पे जो है मिट्टी और बालू एकत्रित हो जाते हैं और वहाँ पे घने मैंग्रोव एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधों की जड़ें पानी में डूबी रहती हैं। ठीक है, तो इसमें जो है पानी में डूबी रहती हैं पौधों की जड़ें और यहाँ पे जंगल टाइप का रहता है। और यहाँ यह जो है गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में यह वनस्पति मिलती है।
अब यहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, जिनसे मजबूत लकड़ी प्राप्त होती है। नारियल, ताड़, क्योड़ा, बेंगार के वृक्ष भी इन भागों में पाए जाते हैं। रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है। भारत में प्रायः औषधि के लिए प्रयोग होने वाले कुछ पादप हैं। तो औषधि के लिए जिनका हम प्रयोग करते हैं वो सर्पगंधा, जामुन, अर्जुन, बाबुल, नीम, तुलसी तथा कचनार है। हाँ जाते मिलते हैं। भारत में विश्व के पाँच से आठ प्रतिशत उभयचरी सरीसृप स्तनधारी जानवर भी पाए जाते हैं। और भारत में स्तनधारी जानवरों में हाथी सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। यह असम, कर्नाटक, केरल के उष्ण तथा आर्द्र वनों में पाए जाते हैं। तो हमारे देश में जो है जीव सुरक्षा के लिए अधिनियम 1972 में लागू किया गया और हमारा ही देश एक ऐसा है जहाँ बाघ और शेर दोनों पाए जाते हैं। और उसके बाद हमने ये देखा महत्वपूर्ण कि हमारे देश में जीव सुरक्षा के लिए बहुत चौदह जीव मंडल स्थापित किए गए हैं, जिसमें से मुख्य सुंदरबन है, नंदा देवी है, मन्नार की खाड़ी और नीलगिरी है। तो इसके जो क्वेश्चन आंसर है उसको भी हम लोग करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर से बताएं और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।